हलोस्केंट्स! बटा, आज हम डिसक्स करेंगे प्यरामेट्रिस फॉन उप सर्केव प्यरामेट्रिक फॉन अतल chi जैसे आफ जानते हो कि मैंने पास दो मेंने फॉन फॉन आएंट तर एक तो आपके पास क्या हों कि सर्कल अगर आपके पास इस फॉन का है तो आप जालते हो ती सर्क्री कि जो स्टेंडर फोम है X2Y2 is equal to R यह पेटा Cartesian फोम क्या आती है अब परामिटरिक फोम से मेरा रखलत यह कि कोई भी जेनल पॉइंट हमारे पास जो X, Y है अगर मैं उसको ओरिजिन से जोइन कर दो तो मांगो यह मेरे पास है R, उसने एकल बना है वह है खेटा तो बेटा, टिग्नोमेटरिक लिए पर यह प्रूब कर सकते हैं यह X किसके ब्रावर है R plus theta के और Y किसके ब्रावर है R sin theta के देखो, polar coordinate या parametric coordinate आपको में पढ़ा जाए तो कोई भी सर्क्रत्राइश को हमका होगा X square plus Y square is equal to R square उसकी बेटा parametric form होती है ही X is equal to R plus theta और Y is equal to R sin theta दोनों का square करके अडिक होगे, आपको यहें बिल जाएगी For example, कर को यह कहते कोई, कि भई, X square plus Y square is equal to 25 इस सर्क्रत्राइश की parametric form नहीं का दो, तो आपके पास क्या आएगी, X is equal to 5 cos theta and Y is equal to 5 sin theta यह ओखी बेटा parametric form इस case में और एक case आपके पास बनता है जब्हों यह बादा, जब हमारे पास Saturday coordinates hk हो और radius क्या हो, R, so in this situation आपके पास रहे हैं कि बेटा, X is equal to X plus R cos theta और Y is equal to रहेगा K plus R cos theta ठीक है, क्यों आपको यह दाज़े रखना है For example, मार्णों आपको इस्क्रत्राइब रहे हैं, X square plus Y square minus 6X minus 8Y is equal to 0 अब बताओ, इस circle का center क्या हापके पास 3,4 और radius क्या रहेगी निकारेगे तो 5 So you have the radius as well as center तो इसकी parametric form बनेगी और एक को additional problem try करेंगे पेडा, exemplar के मुख से J-AIDS रहेंगे, आपको प्रैटिस कर रहे हैं